अगर मैं आपसे पूछूं कि Specific Relief Act 1963 में section 14A, section 20A, 20B and 20C इन सारे सेक्शंस को इंसर्ट किया गया है या अमेंड किया गया है या फिर सब्सटीट्यूट किया गया है, तो आपका जवाब क्या होगा? अगर आपने ये सोचकर इंसर्ट सेलेक्ट किया है कि ये सारे सेक्शंस तो नए जोड़े गए हैं, तो आप बिल्कुल सही नहीं हैं। ये सोचने की गलती मत करना। कैसे? तो आइए समझाते हैं आपको। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ बेसिक बातों को और साथ ही समझेंगे section 14A of Specific Relief Act को भी। देखिए, जब भी इस टाइप का कोई क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाता है तो वहाँ लॉजिक काम नहीं आता, वहाँ काम आती है आपकी रटंत विद्या, क्योंकि आंसर में आपको वही छापना होता है जो बेयर एक्ट में या फिर रिलेटेड अमेंडमेंट एक्ट में लिखा हो। तो इसलिए यहाँ जो सही आंसर है वो है substitute, because SRA 2018 amendment act में यही छपा है कि ओल्ड सेक्शन 14 को सब्सटीट्यूट करके न्यू सेक्शन 14 एंड 14A रखा गया है और ओल्ड सेक्शन 20 को सब्सटीट्यूट करके सेक्शन 20, 20A, 20B and 20C रखा गया है। तो यहाँ मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब भी आप किसी अमेंडमेंट से लाए गए सेक्शंस को पढ़ें तो इस छोटी सी बात का ध्यान ज़रूर रखें, क्योंकि ये एक छोटी सी लापरवाही आपको आपकी ज़िंदगी बदलने से रोक सकती है। चलिए अब चलते हैं सेक्शन 14A को समझने। तो अपने बेयर एक्ट्स खोल लीजिए, पेपर पेन साथ रखिए, अपनी आंखों को स्क्रीन पर सेट कीजिए एंड बेटर साउंड क्वालिटी के लिए ईयरफोन्स पहन लीजिए। सेक्शन 14A से कोर्ट्स को ये पावर दे दी गई है कि वो एक्सपर्ट्स को किसी सूट की प्रोसीडिंग में बुला सकें। कौन से सूट की? स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के सूट की। सिंपल सा सेक्शन है जिसको और इजी बनाने के लिए चार सबसेक्शंस में डिवाइड किया गया है। इसमें सबसे पहला सबसेक्शन ये कह रहा है कि ये सीपीसी 1908 के प्रोविजंस पर कोई इफेक्ट नहीं डालेगा। यहाँ ये क्यों कहा गया है? तो ये आपको पता ही होगा कि Specific Relief Act एक सिविल नेचर का एक्ट है जिसके तहत फाइल किए गए सूट में कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर में दिया गया प्रोसीजर अप्लाई होता है। अब ये सेक्शन 14A जो कि सब्सटीट्यूट करके लाया गया है, ये एक प्रोसीजरल नेचर का सेक्शन है, तो इसीलिए किसी टाइप के कंफ्यूजन से बचने के लिए यहाँ इस सेक्शन में ऐसा बताना जरूरी था। ध्यान रखिए, ये मेन पॉइंट है इस सेक्शन का। आगे कहा गया है कि इस एक्ट के तहत किसी सूट में कोर्ट किसी स्पेसिफिक इशू पर किसी एक्सपर्ट की ओपिनियन चाहता है तो कोर्ट एक या एक से ज्यादा एक्सपर्ट को ऐसा करने के लिए बुला सकता है और ऐसे स्पेसिफिक इशू पर एक्सपर्ट्स को अपनी रिपोर्ट देने के लिए, रिपोर्ट कहाँ देने के लिए, कोर्ट में देने के लिए कह सकता है। और इस इशू पर डॉक्यूमेंट्स के प्रोडक्शन समेत एविडेंस देने के लिए भी एक्सपर्ट की अटेंडेंस को कोर्ट में सिक्योर कर सकता है, मतलब उसको बोल सकता है कि आप कोर्ट में आइए और डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस कीजिए। अब सबसेक्शन 2 में ये क्लियरली कहा गया है कि कोर्ट ज़रूरत होने पर या वैसे भी किसी पर्सन को, यहाँ किसी पर्सन से मतलब सूट से रिलेटेड किसी पर्सन से है, दुनिया जहाँ के किसी भी पर्सन से नहीं है, तो कोर्ट किसी पर्सन को डायरेक्ट कर सकता है कि वो एक्सपर्ट को रेलिवेंट इंफॉर्मेशन दे या जो रेलिवेंट डॉक्यूमेंट, गुड्स या अदर प्रॉपर्टी है, या तो वो खुद एक्सपर्ट के सामने ले आए या फिर एक्सपर्ट की पहुंच उन सब चीज़ों तक यानी कि गुड्स, डॉक्यूमेंट्स और अदर प्रॉपर्टी तक करा दे, जिससे एक्सपर्ट उनका इंस्पेक्शन कर सके।
अब आता है सबसेक्शन थ्री। यहाँ ये कहा गया है कि एक्सपर्ट ऐसे इंस्पेक्शन के बाद जो ओपिनियन देता है या फिर जो रिपोर्ट सबमिट करता है कोर्ट में, वो सूट के रिकॉर्ड यानी कि कागजों का ही हिस्सा माने जाएंगे। और साथ में ये भी कह दिया गया है कि कोर्ट या तो खुद से या फिर सूट की कोई भी पार्टी कोर्ट की परमिशन से ओपन कोर्ट में यानी सबके सामने एक्सपर्ट को एग्जामिन कर सकती है ऐसे किसी भी मैटर पर जो उसने अपनी ओपिनियन में कोर्ट को बताया है या फिर जो एक्सपर्ट की रिपोर्ट में लिखा गया है, या फिर एक्सपर्ट की पूरी ओपिनियन और पूरी रिपोर्ट पर एक्सपर्ट को एग्जामिन किया जा सकता है किसके द्वारा, कोर्ट के द्वारा या फिर कोर्ट की परमिशन से सूट की किसी पार्टी के द्वारा, या फिर उस तरीके के बारे में भी पूछा जा सकता है जिस तरीके से एक्सपर्ट ने अपना इंस्पेक्शन किया है। यहाँ तक तो हुई सूट की पार्टीज के मतलब की बात, लेकिन कोई एक्सपर्ट किसी सूट में इतनी मेहनत क्यों करेगा अगर उसके मेहनताने की बात ना की जाए तो? बस इसीलिए कि काम बढ़िया तरीके से हो जाए, एक्सपर्ट के लिए मेहनताने का प्रोविजन भी यहीं कर दिया गया है इस सेक्शन के सबसेक्शन फोर में, जो ये कहता है एक्सपर्ट को उतनी फी, कॉस्ट या एक्सपेंस मिलेंगे जितना कोर्ट फिक्स करे, जो कि पार्टीज उस हिसाब से और उतने टाइम के अंदर एक्सपर्ट को देगी जैसा कि कोर्ट निर्देश देगा। उम्मीद करती हूँ इस सेक्शन के प्रोविजंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर कोई डाउट रह गया है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऐसे ही और अपलोड्स के लिए बने रहिए legal gravity के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।